तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का vocab एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपकी vocab पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो vocab सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे vocab शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का हमारा सबसे पहला वर्ड है कीप अप। कीप अप का मतलब होता है जारी रखना, बनाए रखना, और ये एक फ्रेजल वर्ब है। सिनोनिम इसका होता है कंटिन्यू या फिर मेंटेन। कंटिन्यू का मतलब होता है जारी रखना और मेंटेन का मतलब होता है बरकरार रखना कोई चीज़। एंटोनिम इसका होता है सीज फ्रॉम, यानी कि बंद करना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है she walks so fast I can never keep up with her, यानी कि वह इतनी तेज़ी से चलती है कि मैं कभी भी उसके साथ नहीं चल पाता, मैं कभी भी उसके साथ कीप अप यानी कि मैच नहीं कर पाता। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कीप अप इस फ्रेजल वर्ब का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है इंक्रीमेंट। इंक्रीमेंट का मतलब होता है वृद्धि, बढ़ना, किसी चीज़ में बढ़ोतरी होना, उसे हम कहेंगे इंक्रीमेंट। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है इंक्रीज, यानी कि बढ़ना, बढ़ोतरी होना। एंटोनिम इसका होता है डिक्रीज, यानी कि कम होना। एग्जाम्पल इसका है the contract includes a salary increment every six months, यानी कि इस कॉन्ट्रैक्ट में हर छः महीने में सैलरी में बढ़ोतरी होगी, ऐसा शामिल था, ऐसा लिखा हुआ था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इंक्रीमेंट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है कटिंग एज। कटिंग एज का मतलब होता है अग्रणी, यानी कि उच्च प्रति का या फिर हाईली एडवांस इनोवेटिव, उसे हम कहेंगे कटिंग एज। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है हाईली एडवांस्ड या फिर इनोवेटिव। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है researchers in microbial technology are exploring cutting edge techniques, यानी कि माइक्रोबियल टेक्नोलॉजी के रिसर्चर्स जो है वो नई तकनीक्स का खोज कर रहे हैं, न्यू टेक्निक्स की खोज कर रहे हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कटिंग एज इस एडजेक्टिव का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं।
इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा अगला वर्ड है स्पेकुलेट। स्पेकुलेट का मतलब होता है अनुमान लगाना, विचार करना, सोचना किसी चीज़ के बारे में, उसे हम कहेंगे स्पेकुलेट। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है हाइपोथेसिस या फिर गेस, यानी कि सोचना, विचार करना, अनुमान लगाना। एग्जाम्पल इसका है he likes to speculate on the stock market, यानी कि उसे स्टॉक मार्केट के बारे में विचार करना, सोचना और अनुमान लगाना पसंद है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्पेकुलेट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। फिर इसके बाद हमारा अगला वर्ड है मोमेंटस। मोमेंटस का मतलब होता है सबसे महत्वपूर्ण, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है इंपॉर्टेंट या फिर सिग्निफिकेंट, यानी कि सबसे महत्वपूर्ण होना, ज़रूरतमंद होना। एंटोनिम इसका होता है अनइम्पॉर्टेंट या फिर इनसिग्निफिकेंट, यानी कि जो ज़रूरी ना हो। एग्जाम्पल इसका है attending my college graduation ceremony was a momentous occasion, यानी कि कॉलेज की ग्रेजुएशन सेरेमनी अटेंड करना मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण अवसर था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो मोमेंटस इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। इसी के साथ हम आगे चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और देखेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है टेनेबल। टेनेबल का मतलब होता है लायक या फिर मान्य, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है केपेबल या फिर डिजर्विंग, यानी कि लायक होना। एग्जाम्पल इसका है the view that the earth is flat is no longer tenable, यानी कि यह दृष्टिकोण अब मान्य नहीं है कि अर्थ जो है वो फ्लैट है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो टेनेबल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और देखेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है कंसेंसस। कंसेंसस का मतलब होता है सर्वसम्मति, यानी सबका एग्रीमेंट होना, सबकी सम्मति होना, सबका अप्रूव होना, उसे हम कहेंगे कंसेंसस। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है एग्रीमेंट या फिर हार्मनी, यानी कि सम्मति होना। एंटोनिम इसका होता है डिसएग्रीमेंट, यानी कि सम्मति ना होना, अप्रूव ना होना। एग्जाम्पल इसका है there is a consensus among our family to have a dinner together, यानी कि हमारे परिवार के सदस्यों के बीच एक साथ भोजन करने पर आम सहमति है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कंसेंसस इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
देन इसके बाद अगला वर्ड है विंड डाउन। विंड डाउन का मतलब होता है धीरे धीरे समाप्त होना या फिर कम होते जाना, उसे हम कहेंगे विंड डाउन। और ये एक फ्रेजल वर्ब है। सिनोनिम इसका होता है लेजन या फिर डिमिनिश, यानी कि कम होना। एंटोनिम इसका होता है एस्केलेट, यानी कि बढ़ना। एग्जाम्पल इसका है she likes to wind down the pressure by listening to soothing music, यानी कि वह तनाव कम करने के लिए म्यूज़िक सुनना पसंद करती है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो विंड डाउन इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है डायस्परा। डायस्परा का मतलब होता है फैलाव और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है स्प्रेड या फिर डिस्पर्स्ड, यानी कि फैला हुआ होना, फैलाव होना किसी चीज़ का। एग्जाम्पल इसका है Indian diasporas have dispersed to various corners of the world, यानी कि इंडियन लोग जो है वो दुनिया के अलग अलग कोने में फैले हुए हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डायस्परा इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आज के हमारे लास्ट वर्ड की तरफ बढ़ेंगे और देखेंगे कि आज का हमारा लास्ट वर्ड कौन सा होता है। तो आज का हमारा लास्ट वर्ड है प्राइम। प्राइम का मतलब होता है तैयार करना या फिर कोई चीज़ किसी को सिखाना, उसे हम कहेंगे प्राइम। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है प्रिपेयर या फिर इंस्ट्रक्ट, यानी कि किसी को तैयार करना। एग्जाम्पल इसका है the boxing coach spent hours priming his student, यानी कि बॉक्सिंग कोच ने अपने स्टूडेंट को तैयार करने के लिए घंटों बिता दिए। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो प्राइम इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.